नमस्कार दोस्तों, Vicky की पाठशाला में आप सभी का एक बार फिर तहे दिल से स्वागत। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मैं आपको इस चैप्टर के यानी उत्पादन फलन तथा एक कारक का प्रतिफल के मैं आपको एमसीक्यू के क्वेश्चंस को समझाने वाला हूं, जिसमें मैं आपको एक से लेकर दस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को बहुत ही अच्छी तरीके से आप ये देख सकते हैं। ये मैं सारे क्वेश्चन एक से लेकर दस तक क्वेश्चन मैं आपको समझाऊंगा यहाँ तक। तो मैं आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप ये मेरा वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखेंगे और दोस्तों वीडियो को अच्छा लगने पर इसे लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम पहला प्रश्न पढ़ते हैं। जो पहला प्रश्न दे रखा है कि परिवर्तित कारक के प्रति इकाई उत्पादन को क्या कहते हैं। आप ऑप्शन में पढ़ता हूं, आप इसका आंसर दें, पहले सोचें फिर मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। कमेंट में आप जरूर आंसर दिया करें, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है। तो देखिए, पहला है कुल उत्पाद, दूसरा औसत उत्पाद और तीसरा सीमांत उत्पाद और चौथा ऑप्शन दे रखा है इनमें से कोई नहीं। आप बताइए। देखिए मैं इसका आंसर देता हूं आपको, प्रति इकाई उत्पादन। देखिए प्रति इकाई उत्पादन का मतलब होता है यानी एक, यानी अगर आपकी फैक्ट्री में पांच वर्कर हैं और पांच वर्कर मिलके आपको पचास वस्तुओं का निर्माण कर रहे हैं, तो कम से कम एक कितना कर रहा है, दस कर रहा है ना। तो दस क्या है, औसत उत्पाद। देखिए आप अगर पचास को दस पांच से भाग करोगे तो आंसर आएगा दस, यानी एक श्रमिक आपका दस वस्तुओं का निर्माण कर रहा है। यानी प्रति इकाई उत्पादन, प्रति इकाई उत्पादन हम कहते हैं औसत उत्पाद को। तो इसका हमारा पहला और सेकंड आंसर यानी बी ऑप्शन ठीक है। तो आपको मैं उम्मीद करता हूं ये पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। यहाँ पे कुछ फॉर्मूले दे रखे हैं तो जरा ध्यान देना। देखिए दूसरा है निम्न समीकरणों में से कौन सा सही है, तो हमें सही को बताना है। तो देखिए एपी इक्वल टू होता है क्यू अपॉन एल, यानी क्यू मतलब है क्वांटिटी यानी टोटल प्रोडक्शन, जितना भी टोटल प्रोडक्शन हुआ है, और एल मतलब है श्रम की इकाइयां जो कि हमारा वेरिएबल फैक्टर है। दूसरा है हमारा एमपी यानी सीमांत उत्पाद, जो कि दिखा रखा है ऊपर क्यू अपॉन डेल्टा एल, यहां दे रखा है MP delta Q upon delta upon L, इनमें से कोई नहीं। आप पहले सोचिए। देखिए अब मैं आपको इसको बताता हूं, अगर आपने आंसर दे दिया है तो देखिए ये वाला क्वेश्चन तो बिल्कुल भी ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि इसका जो एमपी वाला जो फॉर्मूला है ना, इसमें एक ही फॉर्मूला है, वो क्या है, सीमांत लागत, सीमांत उत्पाद बराबर होता है कुल उत्पाद एन माइनस कुल उत्पाद माइनस एन माइनस वन, यानी इसका एक ही फॉर्मूला होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है दोस्तों। मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि M P N T H equal T P N minus T P N minus one, जिसका मतलब होता है कि सीमांत उत्पाद कुल उत्पाद की दो लगातार इकाइयों का अंतर होता है, क्योंकि अगर यहाँ पांच रखोगे तो यहाँ चार आ जाएगा, अगर यहाँ तीन रखोगे तो यहाँ पे दो आ जाएगा, क्योंकि एक कम ही रहेगा। तो ये दोनों ऑप्शन तो कट जाते हैं, ये दोनों ऑप्शन तो कट जाते हैं। अब इस ऑप्शन पे हम थोड़ा विचार करते हैं। देखिए कुल उत्पाद यानी क्यू दे रखा है, यानी क्वांटिटी दे रखी है, यानी क्वांटिटी डिमांडेड, यानी ये हमारा कुल उत्पाद दे रखा है। तो सिंपल सी बात है, ये टोटल प्रोडक्शन है, इतनी वस्तुएं बनी जितनी इकाइयों ने बनाया, तो हमारा क्या हो सकता, तो हमारा ए ही ऑप्शन सही है, पहला ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों। अब देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरे प्रश्न में दे रखा है निम्न समीकरण में से कौन सा सही है, सही है या सही नहीं है, इस पर जरा ध्यान दिया करो। तो देखिए यहां पे तो दे रखा है एन और यहां पे दे रखा है दो, तो अगर यहां मैं तीन रखूंगा तो यहां पे तो कितना आ जाएगा, तीन में से एक कम होता दो आना चाहिए था, बट यहां तीन रखेंगे, तीन में से दो जाएगा तो एक, यहां तीन रहेगा यहां एक रहेगा, ये तो गलत हो गया। दूसरी चीज A P T P into L या ये, आप मुझे बताइए पहले सोचकर, बहुत ही सिंपल सी बात। देखिए मैं आज आपको बताता हूं, बहुत ही सिंपल है। देखिए भाई ये वाला आंसर तो हमारा कट गया, दूसरा भी कट गया, हमारा बी पार्ट भी कट गया, क्योंकि देखिए एपी बराबर होता है टीपी डिवाइडेड बाय एल, यहां पे दे रखा है एल को। देखिए आपको ये फॉर्मूला पता है कि एपी हमेशा बराबर होता है टीपी डिवाइडेड बाय एल, यानी क्वांटिटी, क्वांटिटी कर सकते हैं हम कि AP equal to TP upon Q या एल भी हम लिख सकते हैं। तो ये वाला भी ऑप्शन कट गया, ये भी कट गया, अब ये दो रह गए हमारे। अब देखो कुल लागत में जो परिवर्तन होता है, सीमांत लागत मैंने आपको क्या बताई थी, मैंने आपको बताई थी कि सीमांत लागत होता है, जैसे मैं आपको थोड़ा एग्जांपल से समझाता हूं, पांच मजदूर मिलकर पचास वस्तुएं बना रहे हैं, जैसे ही छह हुए तो ये बढ़ के हो गए साठ, परिवर्तन आया दस का, यानी टोटल प्रोडक्शन में, यानी टू कुल उत्पाद में जो परिवर्तन आया है दस का और इकाइयों में परिवर्तन आया एक का, अगर हम एक से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा एमपी, दस ही आ जाएगा। तो इसका ये जो डी आंसर है वो बिल्कुल सही है दोस्तों। ये बात आपको आगे, क्योंकि डेल्टा सीमांत लागत का देखिए यहाँ पे परिवर्तन नहीं है और सीमांत लागत का मतलब ही परिवर्तन होता है, डेल्टा डेल्टा परिवर्तन को ही शो करता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको तीसरा भी समझ में आ गया है। अब बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। चौथे क्वेश्चन में दे रखा है आपको चौथे क्वेश्चन में दे रखा है कि परिवर्तित अनुपात प्रकार का उत्पादन फलन होता है, यानी परिवर्तित अनुपात प्रकार का उत्पादन फलन होता है। यानी आपको पता है कि उत्पादन फलन दो प्रकार के होते हैं, एक अल्पकालीन और एक दीर्घकालीन। मैं तीनों के चारों ऑप्शन पढ़ता हूं, आप इसका आंसर दें। पहले, जब उत्पादन के स्तर में परिवर्तन के साथ कारक अनुपात में परिवर्तित परिवर्तन होता है, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास, जब परिवर्तित कारक का प्रयोग करके उत्पादन बढ़ाना संभव होता है। तीसरा ऑप्शन है जब उत्पादन के स्तर में परिवर्तन से उत्पादन के पैमाने में परिवर्तन होता है। और डी ऑप्शन है ए और बी दोनों। आप बताइए, पहले कोशिश कीजिए आप। आपने आंसर दे दिया तो अब मैं आपको समझाता हूं। देखिए, परिवर्तित अनुपात का नियम हमें क्या बताता है कि अगर हमें अल्पकाल की स्थिति में उत्पादन को बढ़ाना है तो हम केवल परिवर्तित कारकों की संख्या में ही वृद्धि कर सकते हैं। और दूसरा, हमें यह पता है कि अगर उत्पादन का स्तर बढ़ेगा, उत्पादन का स्तर में परिवर्तन आएगा, यानी उत्पादन बढ़ेगा या घटेगा, तो कारक अनुपात यानी भूमि या फिर पूंजी और श्रम का जो अनुपात है उसमें भी परिवर्तन आएगा। तो पहला भी ठीक है और दूसरा भी ठीक है, इसलिए ऑप्शन डी ठीक है, क्योंकि डी में दे रखा है ए और बी दोनों दे रखा है, तो दोनों ही चीजें लागू होती है परिवर्तित अनुपात के नियम में। हम भाई उत्पादन का स्तर बढ़ता है, परिवर्तन होता है तो कारक अनुपात भी मतलब परिवर्तित होता है, और साथ में हम परिवर्तित कारक के अनुपात के नियम में हम केवल परिवर्तित कारक का ही प्रयोग करके उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, हम स्थिर कारक का प्रयोग करके उत्पादन को नहीं बढ़ा सकते, इसलिए हमारा चौथे का डी आंसर सही है। अब बात करते हैं हम पांचवें प्रश्न की। पांचवें प्रश्न में क्या दे रखा है, जब सीमांत उत्पाद ऋणात्मक हो जाता है तो कुल उत्पाद की स्थिति क्या होती है। देखिए मेरे दोस्तों, मैंने इससे पहले परिवर्तित अनुपात और काफी वीडियोस बनाए हैं, आई बटन पे उसका लिंक है, उन सारे वीडियो को अगर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इजी हैं। तो देखिए, मैंने आपको बताया था कि सीमांत उत्पाद जब बढ़ता है तो कुल उत्पाद बढ़ती दर से बढ़ता है, जब सीमांत उत्पाद घटता है तो कुल उत्पाद घटती दर से बढ़ता है, जब सीमांत उत्पाद शून्य होता है तो कुल उत्पाद अधिकतम होता है, जब सीमांत उत्पाद ऋणात्मक होता है तो कुल उत्पाद घटने लगता है। तो देखिए इसका ए आंसर सही है, आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो यानी कुल उत्पाद घटना आरंभ कर जाता है, दूसरा ऑप्शन गलत है, बढ़ता तो है ही नहीं और स्थिर भी नहीं होता, इनमें से कोई भी नहीं। तो ये तो आपको बात समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हम अपने छठे क्वेश्चन की। जब औसत उत्पाद बढ़ता है तो सीमांत उत्पाद क्या होता है। देखिए मेरे दोस्तों, मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिकली एक बात समझा देता हूं। <clears throat> यहां पे ही डायग्राम बना देता हूं मैं, एक छोटा सा डायग्राम।
देखिए ये हमारा एमपी है और ये हमारा ऊपर वाला एपी है। देखिए भाई याद रखना कि जो सीमांत उत्पाद है ना, बढ़ता भी तेजी से और घटता भी तेजी से है। जब वो बढ़ता है तो वो एपी से ज्यादा होता है, जब वो घटता है तो एपी से कम होता है, और जहां पे उसको काटता है वहां पे बराबर होते हैं। तीन स्थितियां होती है, MP is greater than AP, MP is less than AP, MP is equal to AP. बहुत ही सिंपल, मैं इसे अगर डायग्राम इसके थोड़ा सा बताना ही चाहूंगा आपको सही से, तो देखिए यहां पे आप जरा ध्यान दें तो बहुत ही सिंपल है। अगर जब भी आपने करना है तो एपी का वक्र पहले बनाए, एपी, एपी का वक्र। अब जरा यहां पे देखिए और इस तरीके से ये यहां पे काट देगा इसको। तो मान लीजिए जेड बिंदु पर, जेड बिंदु से पहले ये एमपी है, तो इस जेड बिंदु से पहले MP is less than greater than AP, इसके बाद है ये MP is less than AP, और यहां पर है MP is equal to AP. मैं इसका भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा अगर आप कमेंट करते हैं, वैसे यहीं पे काम बना दूंगा मैं आपका, जरा ध्यान देना। तो आपने देखा कि जब एपी बढ़ता है, जब सीमांत उत्पाद बढ़ता है तो औसत उत्पाद भी बढ़ता है, परंतु सीमांत उत्पाद का वक्र औसत उत्पाद के वक्र से ऊपर होता है, अर्थात AP is greater than AP. पहली बात आ गई आपको समझ में। दूसरी बात, जब सीमांत उत्पाद और औसत उत्पाद दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं यानी काटते हैं तो उस स्थिति में वो दोनों बराबर होते हैं, ये भी बात समझ आ गई। तीसरी बात आप समझिए कि जब सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद को उसके अधिकतम बिंदु पर काटता है, इससे ज्यादा वैल्यू एपी की कहीं नहीं होती। जहां पर सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद को काटता है वहां पे औसत उत्पाद का जो मूल्य होता है वो सबसे ज्यादा होता है। तीन बातें आपको समझ आ गई। चौथी बात, जब सीमांत उत्पाद घटता है तो औसत उत्पाद भी घटता है, परंतु औसत उत्पाद सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद की कंपैरिजन में ज्यादा तेजी से घटता है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हो कि सीमांत उत्पाद का वक्र नीचे है जबकि औसत उत्पाद का वक्र ऊपर है। ये बात समझ में आ गई। पांचवी बात आप समझिए कि सीमांत उत्पाद धनात्मक, शून्य और ऋणात्मक तीनों अवस्था में हो सकता है, जबकि औसत उत्पाद सदैव धनात्मक बना रहता है। तीसरी छठी बात आप समझिए कि सीमांत उत्पाद और औसत उत्पाद दोनों ही सदैव सॉरी दोनों ही उल्टे यू आकार के होते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इस प्रश्न का उत्तर आप दे सकते हैं। आप बताइए कि जब सीमांत जब औसत उत्पाद बढ़ता है तो सीमांत उत्पाद क्या होता है। अब बताइए, जब औसत उत्पाद बढ़ता है तो सीमांत उत्पाद भी बढ़ता है, पर जब बढ़ता है ना सीमांत उत्पाद, ये बढ़ता भी तेजी से और घटता भी तेजी से है। तो ऑप्शन देखिए, औसत उत्पाद के बराबर होता है, बिल्कुल नहीं। औसत उत्पाद से अधिक होता है, बिल्कुल औसत उत्पाद से अधिक होता है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि औसत उत्पाद से क्या होता है, अधिक होता है, औसत उत्पाद से कम नहीं होता, शून्य तो बिल्कुल भी नहीं होता उस समय। तो देखिए, जब सीमांत उत्पाद बढ़ता है तो औसत उत्पाद भी बढ़ता है, परंतु सीमांत उत्पाद ज्यादा होता है। जब सीमांत उत्पाद घटता है तो औसत उत्पाद भी घटता है, बट सीमांत उत्पाद उस समय कम होता है। ये बढ़ता भी तेजी से, घटता भी तेजी से, इस बात का आप विशेष ध्यान दें। अब बात करते हैं हम सातवें प्रश्न की। इनमें से कौन सा परिवर्तन, इनमें से कौन सा परिवर्तन अनुपात के नियम के लागू होने का कारण है? कई कारकों का स्थिर होना पहला ऑप्शन, कई कारकों का दूसरों की तुलना में कुशल होना, कारकों का इस विशिष्टीकरण होना, या इनमें से कोई नहीं। आप बताइए आंसर। देखिए आप ना कमेंट में जरूर आंसर दिया करें और देखा करें कि आपको 10 में से कितने नंबर मिले हैं, क्योंकि आप सेल्फ चेक किया करें, मेरे सारे वीडियो देखें आप इसके, फिर उसके बाद इस टेस्ट में बैठें, आपको मजा आएगा, आपको खुद भी बहुत मजा आएगा। ठीक है, तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है कि कई कारकों का स्थिर होना, क्योंकि देखिए परिवर्तित अनुपात का नियम वहीं लागू होता है जब अल्पकाल होता है, और जब हम उत्पादन को बढ़ाना तो चाहते हैं केवल परिवर्तित कारकों की संख्या में वृद्धि करके, परंतु उनमें से एक स्थिर जरूर होगा, जैसे भूमि, पूंजी, मशीनें हमारी स्थिर ही रहेंगी। तो पहले सातवां प्रश्न भी आपको समझ में आ गया है। ह्रासमान प्रतिफल की अवस्था में, ह्रासमान प्रतिफल की अवस्था में दोस्तों देखिए मैंने आपको समरी के पार्ट में बताया है कि कारक का बढ़ता प्रतिफल क्या होता है, कारक का घटता प्रतिफल क्या होता है, कारक का ऋणात्मक प्रतिफल क्या होता है, और उनके कारण तक पर मैंने अलग अलग से वीडियो, कारक के बढ़ते प्रतिफल पर मैंने एक वीडियो बनाया, कारक के घटते प्रतिफल के कारण क्या होते हैं इन पर भी मैंने वीडियोस बनाया है। तो यहीं वहीं से ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ह्रासमान प्रतिफल की अवस्था। पहले आप ये समझ लीजिए कि ह्रासमान प्रतिफल क्या होता है। दूसरी अवस्था में परिवर्तित अनुपात के नियम में दूसरी अवस्था में जब सीमांत उत्पाद घटता है जिसके कारण कुल उत्पाद घटती दर से बढ़ता है, उसे हम ह्रासमान प्रतिफल कहते हैं। तो ह्रासमान प्रतिफल की अवस्था में, में पहला ऑप्शन है कुल उत्पाद घटती दर पर बढ़ता है, दूसरा है कुल उत्पाद बढ़ती दर पर बढ़ता है, तीसरा है सीमांत उत्पाद घटता है, फिर चौथा है ए और डी। अब जरा देखिए ए और बी, ए और सी, तो जरा क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए। पहला ऑप्शन सही लग रहा है क्योंकि कुल उत्पाद घटती दर से बढ़ रहा है, बिल्कुल ठीक है, बट सी आंसर देखिए कहीं डी भी हो सकता है, सीमांत उत्पाद घटता है। तो देखिए जब सीमांत उत्पाद घटता है तो कुल उत्पाद घटती दर से बढ़ता है। तो देखिए इसका सही आंसर है हमारा डी, बिल्कुल सही है, क्योंकि भाई जो ह्रासमान सीमांत, ह्रासमान सीमांत, सॉरी, ह्रासमान प्रतिफल होता है उसमें सीमांत उत्पाद घटता है जिसके कारण कुल उत्पाद घटती दर से बढ़ता है। तो ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है। नौवें प्रश्न की बात करते हैं हम, नौवें प्रश्न की। देखिए भाई अब हम नौवें प्रश्न को देखते हैं। जब एक परिवर्तित कारक की अधिक से अधिक इकाई स्थिर कारक के साथ संयोजित होती है तो संबंधित नियम को कहा जाता है। तो देखिए क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए कि जब एक परिवर्तित कारक की अधिक से अधिक इकाई स्थिर कारक के साथ संयोजित की जाती है तो संबंधित नियम को कहा जाता है। तो उस संबंधित नियम को हम क्या कहते हैं, जरा देखिए, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं, आउट करता हूं। तो देखिए बहुत ही सिंपल सी बात, आप ये बात जानते हैं कि जब हम स्थिर परिवर्तित कारकों की संख्या में तो वृद्धि करते हैं बट एक स्थिर रहता है, तो उस नियम को हम क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है परिवर्तित अनुपात का नियम, दूसरा है पैमाने का प्रतिफल, तीसरा है पैमाने के घटते प्रतिफल का नियम, चौथा है पैमाने के समान प्रतिफल का नियम। तो पैमाने का प्रतिफल तो बात बनती नहीं है, इसका सही आंसर हमारा ए ही है, क्योंकि हम परिवर्तित अनुपात के नियम में ही एक स्थिर कारक के साथ परिवर्तित कारकों की संख्या में वृद्धि करके उत्पादन को बढ़ाते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको नौवां क्वेश्चन भी समझ में आ गया है। आज का आखिरी क्वेश्चन, क्योंकि 11 से 20 तक के क्वेश्चन मैं आपको अगले पार्ट में बताऊंगा। तो ऋणात्मक प्रतिफल की अवस्था में, ऋणात्मक प्रतिफल की अवस्था में सीमांत उत्पाद घटता है, सीमांत उत्पाद बढ़ता है, सीमांत उत्पाद ऋणात्मक होता है। देखिए ऋणात्मक प्रतिफल सीमांत उत्पाद ऋणात्मक ही होगा। अगर धनात्मक प्रतिफल बढ़ता प्रतिफल सीमांत उत्पाद बढ़ेगा, घटता प्रतिफल सीमांत उत्पाद घटता है। क्योंकि सीमांत उत्पाद बढ़ता है तो बढ़ता प्रतिफल कहलाता है, घटता है तो घटता प्रतिफल कहलाता है, शून्य या स्थिर होता है तो स्थिर प्रतिफल या शून्य प्रतिफल भी कहलाता है, और जब ऋणात्मक होता है तो ऋणात्मक प्रतिफल कहलाता है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऋणात्मक प्रतिफल, यानी सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। तो आपको ये 10 के 10 क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं। अगर आपको ये मेरा प्रयास अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी ना जाए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, जिसमें मैं आपको 11 से लेकर 20 तक क्वेश्चन एमसीक्यू के बताऊंगा मेरे दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।